नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. मुझे पता है आप लोग शायद थोड़ा नाराज़ हो क्योंकि चैनल पर बहुत दिन से कोई वीडियो नहीं आ रहा था, लेकिन अभी रेगुलर वीडियो आने वाला है क्योंकि सामने एशिया कप है और बहुत सारे बायलैटरल सीरीज़ है। हर एक मैच का हर तरीके का स्टैट आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने वाला हूँ। हर एक प्लेयर का आप देख सकते हो recent form, head to head record, venue record, pitch report, सब कुछ आपको यहाँ पर मैं प्रॉपर एनालिसिस करके डिस्कस करने वाला हूँ। हर तरीके का डेटा आपको यहाँ पर मिल जाएगा जिसके मदद से आप ना से स्मॉल लीग, ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसलिए वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, ये सब कुछ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं पाकिस्तान और नेपाल के बीच में एशिया कप का फर्स्ट मैच प्रेडिक्शन जो खेला जाने वाला है 30 अगस्त 3 पीएम। कहाँ पर? मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम, मुल्तान, पाकिस्तान पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। यहाँ पर जो पिच रहता है ना, एक्चुअली पाकिस्तान पर जो पिच रहता है ना वो थोड़ा सपाट पिच रहता है। बैटिंग पैराडाइज विकेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और ये खेला जाएगा पाकिस्तान और नेपाल के बीच में। नेपाल के कंपैरिजन में पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है, इसलिए यहाँ पर पिच रिपोर्ट से ज़्यादा मायने रखता है प्लेयर का स्ट्रेंथ। आप पाकिस्तान के फेवर में टीम बना सकते हो क्योंकि पाकिस्तान का विनिंग पॉसिबिलिटी 99.99%, ठीक है, 0.1% शायद नेपाल का विनिंग चांस है, लेकिन वो भी नहीं है। लेकिन नेपाल शायद कांटे का टक्कर दे सकते हैं, लेकिन उतना भी नहीं क्योंकि पाकिस्तान का टीम काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। ऊपर से पाकिस्तान का ये होम मतलब होम ग्राउंड है, यहाँ पर तो पाकिस्तान पूरा डोमिनेट करने ही वाला है। और आप ओवरऑल पिच का रिकॉर्ड देख सकते हो, यहाँ पर अभी तक मतलब इंटरनेशनली वन डे में दस मैच खेला जा चुका है, जिसमें से बैटिंग फास्ट करते हुए टीम ने पाँच और बैटिंग सेकंड करते हुए टीम ने फाइव टाइम्स मैच ऑन किया है। फास्ट इनिंग्स का एवरेज स्कोर आप देख सकते हो 255, मतलब यहाँ पर आपको थोड़ा बैटिंग पैराडाइज विकेट देखने को मिल जाएगा। अगर पाकिस्तान पहले बैटिंग करे तो आपको 300 प्लस इजीली रन देखने को मिल जाएगा, लेकिन अगर नेपाल पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में शायद आपको नेपाल से 200 के करीब रन देखने को मिल जाएगा। सो कंडीशन वाइज मैं आपको बोल दूंगा आप किन प्लेयर को पिक कर सकते हो, किन प्लेयर को आप ड्रॉप कर सकते हो, इसलिए आ, मतलब वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। आप देख सकते हो रिसेंट कुछ मैच का रिकॉर्ड इस वेन्यू के ऊपर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर आप चाहते हो। आप देख लेते हैं पाकिस्तान के possible playing eleven with recent form with head to head record with venue record. Fakhar Zaman के साथ आपको इमामुल हक को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। फ़खर का रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। रिसेंटली जो अफगानिस्तान के खिलाफ जो मतलब सीरीज़ खेला गया था वहाँ पर कुछ अच्छा नहीं कर पाया और इस वेन्यू के ऊपर तीन मैच में 21 की एवरेज है और इस टीम के खिलाफ तो अभी कोई खेला नहीं है, लेकिन फ़खर अच्छा कर सकते हैं क्योंकि सामने थोड़ा कमज़ोर बॉलिंग अटैक है नेपाल का, यहाँ पर अच्छा कर सकते हैं। और फ़खर जमान काफ़ी अच्छा बैट्समैन है, ओडीआई में 73 मैच में 47 की एवरेज है, आप देख सकते हो। उसके बाद आपको इमामुल हक को देखने को मिल जाएगा। रिसेंटली अफगानिस्तान के खिलाफ जो सीरीज़ खेला गया था वहाँ पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, आप देख सकते हो थर्टी नाइन्टी वन सिक्सटी मतलब सिक्सटी वन किया था। और इस बने पर तीन मैच में 66 की एवरेज है, ओडीआई में 62 मैच में 51 की एवरेज है। इमाम बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर आज होने वाला है। उसके बाद आपको द ग्रेट बाबर आजम को देखने को मिल जाएगा। पिछले मैच में 60 किया था, मतलब पिछला जो अफगानिस्तान के खिलाफ जो सीरीज़ खेला गया था वहाँ पर पहले मैच में तो डक पर आउट हो गया था, लेकिन सेकेंड मैच में 53 और थर्ड मैच में सिक्सटी किया था। और इस वेन्यू के ऊपर रिकॉर्ड आप देख सकते हो, तीन मैच में सिक्सटी की एवरेज है, ओडीआई में ओवरऑल एक सौ तीन मैच में 58 की एवरेज है। बाबर आजम बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर होने वाला है। नंबर चार पर आपको मोहम्मद रिजवान को देखने को मिल जाएगा। मैं हर मैच में ही बोलता हूँ, रिजवान एक्चुअली टी ट्वेंटी में जितना इफेक्टिव रहता है ओडीआई में उतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं रहता है, लेकिन वही बात है सामने थोड़ा कमज़ोर बॉलिंग अटैक है, यहाँ पर रिजवान अच्छा कर सकते हैं और ऊपर से नंबर चार पर बैटिंग करने आएगा। आप देख सकते हो ओडीआई में सिक्सटी मैच में थर्टी फोर की एवरेज है और इस रिजवान का ही आप टी ट्वेंटी में स्टैट देख लीजिए, टी ट्वेंटी में शायद फिफ्टी या फोर्टी सिक्स का एवरेज है, लेकिन ओडीआई में थर्टी फोर की एवरेज है। इसलिए मैं मतलब मैं आपको हमेशा बोलता हूँ रिजवान टी ट्वेंटी से मतलब टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ज़्यादा बेहतर रहता है as compare to ODI format. Number पाँच पर आपको सलमान अली आगा को देखने को मिल जाएगा। इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग में भी आपको ये कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। नंबर छः पर आपको शादाब खान को देखने को मिल जाएगा, विकेट टेकिंग बॉलर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। आप देख सकते हो रिसेंटली अफगानिस्तान के खिलाफ जो सीरीज खेला गया था वहाँ पर ऑलमोस्ट हर मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस दिया था। पहले मैच में थर्टी नाइन एक विकेट, सेकंड मैच में फोर्टी एट विकेटलेस और थर्ड मैच में तीन रन के साथ तीन विकेट चटका दिया था। प्रॉपर ऑलराउंडर है शादाब खान, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। नंबर सात पर आपको इफ्तिखार को देखने को मिल जाएगा और इफ्तिखार को हिटिंग के लिए कभी भी प्रमोट हो सकता है, मतलब आप प्रमोशन मिल सकता है इसको, लेकिन नंबर छः या नंबर सात पर ये खेल सकते हैं लोअर मिडिल ऑर्डर में, लेकिन ज़रूरत पड़ने में शायद इसको प्रमोशन भी मिल सकता है। नंबर आठ पर आपको नवाज को देखने को मिल जाएगा। ये भी एक्चुअली विकेट टेकिंग बोला तो मैं आपको नहीं बोलूँगा, लेकिन इस वेन्यू के ऊपर रिकॉर्ड अच्छा है। सो रिकॉर्ड को देखते हुए अगर आप चाहो तो टीम में कंसिडर कर सकते हो। आप देख सकते हो तीन इनिंग्स में इस वेन्यू के ऊपर बॉलिंग करते हुए सात विकेट चटका दिया अभी तक, इसलिए नवाज इंपॉर्टेंट हो सकता है आज। उसके बाद आपको हैरिस रॉफ को देखने को मिल जाएगा, विकेट टेकिंग बॉलर है, बहुत ही अच्छा मतलब बॉलर है, इसलिए हैरिस रॉफ बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। उसको आपको शाहीन अफरीदी को देखने को मिल जाएगा, विकेट टेकिंग बॉलर है, फिलहाल इनके बारे में कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है। और नासिम का भी आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। और मैं हर मैच में ही बोलता हूँ Naseem Shah actually ODI format में अच्छा खेलता है, आप देख सकते हो सिर्फ 10 ओडीआई मैच खेला, लेकिन 10 मैच में 25 विकेट इसके नाम है और ऑलमोस्ट हर मैच में ही, मतलब ये ओडीआई का रिकॉर्ड है, ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चट गया, इसलिए नासिम शाह बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाला है। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो आफरीदी के साथ आपको नासिम शाह को देखने को मिल जाएगा। डेथ में आफरीदी के साथ आपको हैरिस रॉफ को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। आप देख लेते हैं नेपाल की possible playing eleven with recent form, with head to head record, with venue record, सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसीलिए भाई चैनल के साथ सब्सक्राइब करके जुड़े रहिएगा। फिलहाल कुशल भुर्तेल के साथ आपको आसिफ शेख को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। नेपाल की तरफ से कुशल भुर्तेल का आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ये ज़रूरत पड़ने में आपको बॉलिंग भी करके दे सकते हैं और ये बॉलिंग आज शायद डालने वाला है। आप देख सकते हो रिसेंटली ये ओडीआई का फॉर्म है, रिसेंटली जो वर्ल्ड कप क्वालिफायर खेला गया था, आ, मतलब उस सीरीज़ का ये फॉर्म है हर एक प्लेयर का, आप देख सकते हो। ये 71 और सिक्स विकेट चटका दिया था यहाँ पर, आ, मतलब ज़ीरो यहाँ पर फ्लॉप हो गया था यहाँ, यहाँ पर 2-3 मैच में, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो 35। और इसका एक एडवांटेज क्या है, ये बॉलिंग में भी आपको कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, इसलिए अगर आप चाहो तो क्रूशल भुर्तेल के साथ भी जा सकते हो। उसके बाद आपको आसिफ शेख को देखने को मिल जाएगा, ठीक ठाक प्लेयर है, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको करके दे सकते हैं और ये कीपिंग भी करने वाले हैं, कीपिंग से भी आपको शायद एक आधा पॉइंट मतलब दे सकते हैं। ओडीआई में 41 मैच में 31 की एवरेज है, लेकिन वही बात है सामने पाकिस्तान का बहुत ही स्ट्रॉन्ग बॉलिंग अटैक होगा, यहाँ पर बैटिंग में रन बनाना उतना आसान नहीं होने वाला है। उसके बाद आपको कुशल मल्ला को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बेहतर है, आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में ये बैटिंग से नहीं तो बॉलिंग से कहीं ना कहीं से परफॉर्मेंस दिया। रोहित पडवाल टीम का कैप्टन है, लेकिन फॉर्म उतना कुछ सही नहीं है, एक दो मैच को छोड़ के इसका भी परफॉर्मेंस एवरेज रहा। उसके बाद आपको आरिफ शेख को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं है। गुलशन झा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, आप इसका रिसेंट फॉर्म देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में ये कुछ ना कुछ किया। यहाँ पर 11 और 13 को आप छोड़ दीजिए, लेकिन यहाँ पर देख सकते हो 38, 57 एक विकेट, 12 एक विकेट, ऑलमोस्ट हर मैच में ये कुछ ना कुछ करता है। और आप नेपाल की तरफ से ऑलराउंडर सेक्शन से ज़्यादा से ज़्यादा प्लेयर को पिक कर लीजिए, क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको कुछ ना कुछ एटलीस्ट पॉइंट देने ही वाला है, मतलब फ्लॉप नहीं जाने वाला है। मोरल ऑफ द स्टोरी ये है, इसलिए नेपाल की तरफ से आप ऑलराउंडर ज़्यादा से ज़्यादा टीम में प्रेफर कीजिए। उसको आपको दीपेंद्र सिंह एरिया को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, लेकिन उतना कुछ खास नहीं है। उसके बाद आपको संदीप लमिछाने को देखने को मिल जाएगा, इसका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है और ये अच्छा प्लेयर है और ये बैटिंग में भी आपको कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और बहुत ही अच्छा बॉलर है। उसके बाद आपको करण केसी को देखने को मिल जाएगा, इसका रिसेंट फॉर्म देख लीजिए पहले, यहाँ पर 4 विकेट, 3 विकेट, यहाँ पर विकेटलेस, यहाँ पर 28 एक विकेट, यहाँ पर 4 विकेट।
ये बैटिंग में भी आपको कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं और काफ़ी अच्छा बॉलिंग में फॉर्म है। सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है, लेकिन आपका ट्रम्प पिक हो सकता है करण केसी। हालांकि ज़्यादा विकेट नहीं चटकाने वाला है क्योंकि सामने पाकिस्तान का बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैटिंग ऑर्डर है, वहाँ पर मतलब बॉलिंग करना उतना आसान नहीं होने वाला है, लेकिन फिर भी करण केसी आपको कुछ ना कुछ एटलीस्ट पॉइंट देने वाला है, इसलिए करण केसी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद आपको सोमपाल कामी को देखने को मिल जाएगा, इसका भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ठीक ठाक है। ललित राजवंशी को अगर आप चाहते हो ट्रम्प पिक के थ्रू यूज़ कर सकते हो। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो सोमपाल कामी के साथ आपको करण केसी को देखने को मिल जाएगा और डेथ में शायद आपको यही दोनों को देखने को मिल जाएगा। सोमपाल कामी का कंफर्म है, सोमपाल के साथ शायद करण केसी को भी आपको देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है अगर खेलते हैं तो उसका भी रिकॉर्ड आप देख सकते हो। अगर प्रातिस जीसी खेलते हैं तो प्रातिस को आपको डेथ में देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं फैंटेसी टीम। मैं पहले से ही आपको बोल के आ रहा हूँ, नेपाल के कंपैरिजन में पाकिस्तान बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है। अभी के समय में पाकिस्तान ओडीआई में नंबर वन ओडीआई टीम है, इसलिए आप पाकिस्तान के फेवर में टीम बना सकते हो। फिलहाल विकेट कीपर सेक्शन से आप सीधा सीधा रिजवान को पिक कर लीजिएगा। खास करके पाकिस्तान की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में रिजवान मस्ट पिक होने वाला है। अगर आप चाहो तो आसिफ शेख के साथ भी जा सकते हो, लेकिन वही बात है पाकिस्तान का बॉलिंग ऑर्डर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पर बैटिंग करना उतना आसान नहीं होने वाला है। बैटिंग सेक्शन से बाबर आजम, इमामुल हक, फ़खर जमान को आप सीधा सीधा पिक कर लीजिए। अगर आप चाहो तो कुशल भुटेल के साथ भी जा सकते हो, लेकिन वही बात है मैं आपको पहले से ही बोल के आ रहा हूँ, नेपाल के तरफ से आप ऑलराउंडर को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफर कीजिए टीम में। ऑलराउंडर सेक्शन से शादाब खान बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले है। अगर आप चाहो तो दीपेंद्र सिंह के साथ भी जा सकते हो, ये भी बैटिंग और बॉलिंग कहीं ना कहीं से आपको कुछ ना कुछ पॉइंट देने ही वाला है, इसलिए अगर आप चाहते हो दीपेंद्र सिंह के साथ भी जा सकते हो। अगर आप चाहते हो कुशल मल्ल के साथ भी जा सकते हो, ये भी कुछ ना कुछ आपको पॉइंट देने ही वाला है। फिलहाल मैं गुलशन झा के साथ ही जाने वाला हूँ। अगर आप चाहते हो कुशल मल्ला को भी पिक कर सकते हो, ये आपका चॉइस है। नवाज़ को अगर आप चाहते हो टीम में कंसिडर करना, क्योंकि नवाज़ का रिकॉर्ड मैं आपको दिखाया था इस जगह पर रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है, इसलिए अगर आप चाहते हो नवाज़ के साथ भी जा सकते हो। बॉलिंग सेक्शन से शाहीन अफरीदी, हैरिस राफ और नासिम शाह, इन तीनों बॉलर को अब गलती से भी ड्रॉप मत कीजिए, क्योंकि ये जो पेस अटैक है ना, शाहीन अफरीदी, हैरिस राफ और नसीम शाह, ये मतलब मतलब पाकिस्तान का नहीं है, वर्ल्ड का नंबर वन पेस अटैक है। ये तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। अब सैंडी को पिक कर सकते हो, सैंडी ऑलमोस्ट हर मैच में ठीक ठाक विकेट चटकाता है और काफ़ी एक्सपीरियंस बॉलर है नेपाल के तरफ से, और ये बैटिंग में भी आपको कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं। मैं करण किसी के बारे में मैं आपको बोला था, आज आपका ये ट्रम्प पिक होने वाला है, विकेट टेकिंग बॉलर है। हालांकि सामने पाकिस्तान का बहुत ही स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन फिर भी ये एक आधा विकेट आपको चटका के दे सकते हैं, खास करके नेपाल की टीम अगर पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में, और करण किसी बैटिंग में भी आपको 20-30 रन ईजिली मार के दे सकते हैं, इसलिए करण केसी बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक आज होने वाला है। आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की ये बात ध्यान से सुनिए, अगर पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप शाहीन अफरीदी को कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो, हैरिस रऊफ को कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो, नसीम शाह को कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो। पाकिस्तान की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप बाबर आजम को कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो, इमाम को कैप्टन वाइस कैप्टन मार सकते हो और सदाब को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। फिर से एक बार सुन लीजिए, अगर पाकिस्तान की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप अफरीदी, हैरिस रऊफ और नसीम शाह में से किसी दो को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। अगर पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप बाबर आजम, इमामुल हक और सदाब को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और फ़खार को आप ग्रैंड लीग में ज़रूर कैप्टन वाइस कैप्टन बनाइएगा और मिनी जीएल में भी आप फ़खार को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, क्योंकि अगर ये चल गया तो चल गया भाई, डेढ़ सौ भी आपको मार के दे सकते हैं अगर फ़खर जमान थोड़ा टिक गया तो, क्योंकि सपाट पिच होने वाला है, खास करके पाकिस्तान की टीम अगर पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।